अगर आप जीतने वालों को सुनिये अगर आप जीतने वालों को ठक काते हैं तो पिछले जितने भी प्राइम मिनिस्टर हुए कॉंग्रेस के सब ठक थे आप उनको भी ठक बोलेंगे अगर जीतने वाले को ठक कहते हैं तो इसका मतलब है बाकी के इसके पहले के भी सारे प्राइम मिनिस्टर ठक ही थे आपकी नजर में कि आपके यहां आगया है ना यह विचार धारा की जो गंद आपके पालिटी में आ गई जिस हिसाथ से विपक्ष के दर अपने विचारों को रखते हैं बेड़ा घर कर दिया है आप लोगोंने इसका मुझे दूख होता है मुझे बोलना नहीं चाहिए जीक है जीक है जीक ह और शिरुवात कर लेते हैं एक मिश्रा जी आप से क्योंकि जैसा हम आद चर्चा कर रहे हैं सीम योगी को अब अंगाल के चुनाओं में भी उतारा जा रहा है और बीजेपी को यह पूरी उमीद है कि उनकी एंट्री ममता बनर जी के के किले धुस्त करने में बहुत साबित होगी आप इसको कैसे देखते हैं देखिए बीजेपी की खुबी रही है कि समय के साथ साथ इसने चतुर्दिक विकास किया है मतलब ओवरॉल डेवलमेंट या ग्रोथ इसने केवल स्टेट या चुनाओं को नहीं जीता इसने इंटरनल ग्रूमिंग भी की है आप य देखिए ऐसे कितने सारे नेता बीजेपी ने पैदा किये हैं पिछले पान साथ सालों में उसमें से योगी आदित नाक्त जी एक बहुत प्रमुख जो है ब्यक्तित तो हैं ये इनका एक वैलू एडिसन है और ये बीजेपी के लिए यूएस पी है और बंगाल इलेक्शन क की बात करें तो जिस तरह की वहां पर चुनोतियां है देखे पंगाल इलेक्शन में हमेशा से सत्त क्या है मैं ये नहीं कुछ बोलना चाहता हूं लेकिन ये आरो प्रत्यारोप्या हमेशा ये लगता रहा है कि धर्म विशेष के लोगों का तुस्टी करण बहुत किया गया उनको मतलब सहूलियते बहुत ज़्यादा दी गई है तो इन सब चीजों की अगर कार्ट कम सकम अगर पाई चार्ट बनाया जा तो इस फैक्टर पे तो इस फैक्टर पे तो इनकी कार्ट जो है योगी जी रहेंगे ही रहेंगे तो किवल योगी जी ही नहीं आप देखे बी चुनोती का सामना करने के लिए ये नहिसी बिचास के मुद्धे पर पोलने के लिए ये रहेंगे और विकास के मुद्धे पर इgenderhahn चुशासन के मामले में सबलस बहुत-बड़ा राज जो ये मुद्दा भी उठा रही है कि बंगाल में अराजकता है रोज खबरे आती है कि हत्या हो गई किसी ने मार दिया किसी को सब चुनावी रंजिस पॉलिटिकल हत्या हो रही है वहाँ पे तो डिफिनेटली बीजेपी ये दिखाना चाहती है कि देखिए शासन सुशासन कैसे चलता है क्राइम को कैसे कंट्रोल किया जाता है दंगों को और ये बहुत बड़ा देखिए सेफटी का जो फैक्टर होता है वो किसी भी जन्मानस क दिमाग पर बहुत तेज असर करता है तो कहीं ऐसा नहों कि योगी जी को महां पर उतार के यह अपने बहुत बड़े लक्ष को साथ ले नेता टीमसी विमारा साथ में हैं डॉक्टर द्याशंकर डॉक्टर द्याशंकर स्यम्योगी की एंट्री के बाद में आपको नहीं प्रवक्ता जी यह तो कह रहे हैं कि हमने योगी जी को उतार दिया और योगी जी बहुत मददगार साबित होंगे लेकिन कॉंग्रस का क्या होगा बंगाल में पहले इस बात के लिए मैं जंबित था के मिच्छा जी एक मिच्छा जी हमारे पॉलिटिकल एक्सपार्ट है वो बोल रहे हैं यह परवक्ता बीजी पी बोल रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा था था दो ही लाइने आप लोगों की शुरुआत होती है अरे यह समझा से समान की तरफ जा रहे हैं यह पार्टि उप्रेश्ट की कर रहे हैं हम बात करें कि यूपी के काम के सहरे बंगाल में भी के सत्ता को यह लोग पुकार रहे हैं और सत्ता को क्या पा लेंगे सीम योगी ने जो अपने काम गिनाए हैं क्या उन कामों के जरिये बंगाल में जंता की दिल को जीता जा सकता है और हमने देखा भी जब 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 जैसे बंगाल की एक हम बाइट सुनवा भी रहते जब वो पहुंचे और उनकी और से जिक्र किया गया तो लोगों का जो समर्थन और सहयोग उनकी बातों को मिलता है वो देखते ही बनता है हम यहां पर बात करेंगे कि राजिनीत क्या है और चुनौक कैसे जीता जाता है आप अच्छे हैं बीजेपी खराब है आपने विकास किया उन्हों नहीं किया यह आप लोग अपने पार्टी तक रखी मेरा उससे मतलब नहीं है सवाल यह है आप यह देखिए यूपी के जो विकास है जो शुषासन का मॉडल है बीजेपी ने पहले क्या किया था गुजरात के मॉडल को दिखा करके तो इन्होंने पूरे देश में सरकार ब राजनीत में ज्यादा तर यह देखा गया है कि रेशनल डिसीजन वोटर्स नहीं लेते हैं राजनीत में इमोशन्स का एक बहुत बड़ा रोल होता है इंक्लूडिंग अमेरिका में आप देखिए पिछले कैंपेंड में क्या था लेट्स मेक अमेरिका ग्रेट अगें यह पोजिशनिंग थी ना ना कि कोई डेवलम्मेंट उसकी बाग रेशनल अगर हमारे वोटर अगर रेशनल हो जाएं और हार्ड कोर विकास और इन से चीजों पर देखने लगे तब तो पांच साल के भीतर जो है तेस सोने की चड़िया बन जाएगा मुद्दा यह है यहां च पीमसी को बहुत जादा दिक्कत हो रही है पिछली बार इनको इतनी इन्होंने कॉंग्रेस को और माक्सवादियों को मंता ने बहुत आसानी से हटा दिया लेकिन अबकी बार कहीं मंता दीदी को यह लग रहा है कि चैलेंज बड़ा मुश्किल है बड़ा टफ है तभी उन् संजय भाई साब ने यह सोच विया होगा कि अपकी बार हम टीवी डीवेट में बैट करके बंगाल का चुनाओ लड़ेंगे ग्राउन पे तो जाएंगे नहीं कभी गये हैं कभी कॉलकटा जाने की कोशिस की संजय सर आपने तो आपको तो बात ही नहीं करनी चाहिए तीवी संजय पर आपको मालूम नहीं है वह तो मुझे पता है कि 1886 से एओं यूम ने जब से स्थाथमा की तब से कॉंग्रेस है अरे सर आपकी पार्टी महां दिक कहां रही है गलियों में चौराहों पर कोई जंडा उठाने वाला नहीं दिख रहा है आप लॉट नहीं मंगा जाएगा अगर यह बात देंगे आपके सब्सक्राइब कर दोड़े समय के लिए यह लोगों को समझ में आ रहा है आज किसानों को समझ में आया आए देश्के उजोग पतियों को समझ में आ रहा है सवाल यहां पर है कि जो बिपक्ष का काम करना चाहिए अब एक ही बात को पकड़िये आपने बोला कि सम्विधान में बैन है वाई इन चीजों पर आप राजनीत मत करिये वोट मत मांगिए तो कम सकम उसका प्रतिरोध तो आप मजबूती से करिये और ताकि उनको रोक सके मुद्दा यही है कि आप प्रतिरोध करते हो लेकिन वो किसी काम का नहीं होता है आप क्यूं नहीं रोक पा रहे हो पचासों मुद्दे हैं बिजेपी के किलाफ आप बस थोड़ा सा शुरू के करते हैं उसके बात अंछिंप परनिती उसकी कुछ होती नहीं होती भी है तो आपके अगेंस आपके सारे दों ऑपके सारे प्रयास फेल क्यूं हो जाते हैं झबकि देश में सबसे जदा graduating experience आप लोगों को है आपके नेताओं को है सरकार बनाने का, राजनीत करने का, राजनीत में क्या-क्या दाओं पेंच होते हैं, शायद आप से ज़्यदा किसी पार्टी को इसका experience नहीं है, अब क्या कारण है यही तो आत्म मंधन करने की, और यही एक सबसे बड़ा सवाल रहता है, अगर आप जीतने वालों को सुनिये, अगर आप जीतने वालों को ठक कहते हैं, तो पिछले जितने भी प्राइम मिनिस्टर हुए कॉंग्रेस के सब ठक थे, आप उनको भी ठक बोलेंगे, अगर आप जीतने वालों को ठक बोल रहे हैं, तो इसके पहले जितने प्राइम मिनिस सब थग हुए अगर जीतने वाले को आप थग कहते हैं तो इसका मतलब बाकी के इसके पहले के भी सारे प्राइम निस्टर ठग ही थे आपकी मज़र में सर यह जो कल्चरल प्रदूशन आपके हाँ आगया है न यह विचार धारा की जो बंद आपके पालिटी में आगये जिस हिसाब से विपक्ष के दर अपने विचारों को रखते हैं बेड़ा घर्भ कर दिया है आप लोगोंने इसका मुझे दुख होता है मुझे बोलना नहीं सब्सक्राइब करते हैं आप लोग आप लोग सब्सक्राइब कर लेकर बंगाल में अगर जाया जाए तो यह कितना लावदायक होगा बीजोपी के लिए देखे मुझे ऐसा लगता है कि इनका यूपी मॉडल जो है काफी कुछ अपना असर वहाँ पे दिखायेगा मैं आपको एक चीज़ बताऊं पोलेटिकल डायवर्स्टी इंडिया में भले ही बहुत जादा है लेकिन कहीं न कहीं एक सूत्र ऐसा है जो साउट से लेके मतलब जैमाकाली और ये सारे नारे जो है टीमसी भी दे रही है ममता दीदी भी उसी जो है उसमें आ रही है कहने का मतलब कि जिस मैदान में भाषपा खेलना चाहती है वो बड़ी होस्यारी से अपने विपक्ष को उसी मैदान में ले आ रही है बाई टीमसी ने ममता दीदी ने त उत्तर प्रदेश का है उतना ही जहां देखे यूपी में भी इनको चुनाव जीतना बहुत कटीन था लेकिन वहां पे भी अपने एक मॉडल के थूरू और अपने मेहनत से इन्हों ने चुनाव जीता ऐसे ही बंगाल में जो चुनाव है वो बड़े क्लिस्ट हैं बड़ा कॉ लगता है कि इस कॉंप्लेक्स सिस्टम को बीजेपी कोई छोटी मोटी पार्टी नहीं है दोनों पार्टीयां समझ रही है देखें मैं दोनों पार्टी का नाम ले रहा हूं टीमसी का भी और बीजेपी का भी टीमसी इस चीज़ को बखू भी समझ रही है कि अब की बार हमे जो है बहुत जबर्जस्त चुनोती मिलने वाली है और इतनी जबर्जस्त चुनोती मिलने वाली है कि कहीं हमारा तंबू, बंबू, खेमा ही न उखड़ जाए इसलिए तो वो भी इतनी active है ना इतनी active तो TNC तब नहीं हुई है जब यह मार्क्सवादियों के खिलाफ लड़ रहे थे तो TNC की जो hyper active TNC हो गई है वो भी देखिए आप मेरी बात मत मानिए अक बारों की किसी की बात मत मानिए लेकिन आप TNC जो hyper active हो गई है जो इनके क् आख की लड़ाई होगी और बहुत इंट्रेस्टिंग यह जो है चुनाव होगा बंगाल का इसमें हम सभी लोगों को देखना है कि एक एक दिन इतना इंट्रेस्टिंग होगा कि कैसे क्या होता है एक एक दिन देखिए नए नए वहाँ पर घटना हो रहे हैं हर दिन नए रोज रोज सुबह कुछ और है शाम को कुछ और है तो इतना एक्टिव चुनावी महोल शायद इसके पहले राज जस्तर पर देखने को कहीं नहीं मिलेगा जितना आपकी बार देख रहा है और बीजेपी के वाल योगी ही नहीं बीजेपी के पास और भी बहुत सारे माडल है जिसके पास जो है वो प्रेजेंट करेगा कॉंग्रेस के खेमे में जो चीजे हैं वो कॉंग्रेस भी करेगी टीमसी के पास जो है वामपंतियों के पास जो है निर्दली जो है वो भी अपना मेरा सभी की तरफ से शुक्तामना है मैं मेरा उसमें किसी पार्टी से नहीं है लेकिन as a political analyst जो मुझे देखना है वो मैंने दो ही चीजे बताई election बहुत interesting होगा और TMC को ये पता है कि अपकी बार उनको चुनोती बहुत जवर्जस्त मिल रही है TMC जो है वो defensive mood पे है अपने आपको बचाने के लिए कि हमारी सरकार बच जाए बीजेपी पूरा ही बीजेपी काम क्यों लिए नहीं कर रही है कि हम कुछ सीटे पा जाए बीजेपी ये प्रण ले करके वहां पर काम कर रही है कि हमें पूरा इनको उखाड के फेक देना है और clear cut बीकास यनोंने किया यह वह बिकास का बढ़न करे बंगाल में जाकर कि और चौक क्या झालर कीया तो यह तो यह फाइक्टuko ॢलो आई ने बात पर गाल 175 8 इस चीज को मांगता हूं बीजेपी ने विकास को चुपाने के लिए दिवाल बनवा दिया तो एक अध्रिस दिवाल खड़ा कर दिया था कुछ प्रदेसों के मुख्यमंत्री को घुसने नहीं दे रहे थे दिल्ली से CPI गई आपने दिवाल खड़ी कर दी CPI अभियुक्त से बात ही नहीं कर पाई ऐसा दिवाल आपने बना दिया तो दिवाल तो आपने भी बनाए है सारी पार्टियों ने बनाई है इन दिवालों के बावजूद भी जो इंट्रेस्टिंग होगा वो यह होगा कौन दिवालों को तोड़ जयता है